हेलो फ्रेंड, तो लेकर आ गए हैं एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके लिए बेस्ट है, ठीक है। और ये बेस्ट तभी होता है जब हम उसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए कैसे क्वेश्चंस है और उसको किस तरीके से सॉल्व करना है वो चीजें हम यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन जो दिया हुआ है थोड़ा सा देखिए, देखिए ए की वैल्यू दे दिया है, ए की वैल्यू दिया है माइनस सेवन पॉइंट टू, ठीक है, और डी की वैल्यू भी दे दिया है थ्री पॉइंट सिक्स और ए एन दिया हुआ है सेवन पॉइंट टू, ठीक है। और आपसे पूछ रहा है एन की वैल्यू बताइए, तो सीधा सा है, देखिए ए एन का फॉर्मूला अप्लाई करिए, जो दिया है वहीं से शुरुआत करते हैं। क्या है, ए प्लस ब्रैकेट में n minus one into D, A N की वैल्यू है सेवन पॉइंट टू, ए की वैल्यू है माइनस सेवन पॉइंट टू और यहाँ पे प्लस एन की वैल्यू कितनी है पता करना है, एन माइनस वन और डी की वैल्यू कितना दिया हुआ है थ्री पॉइंट सिक्स। अब देखिए ये सेवन पॉइंट टू माइनस में है तो इस तरफ आएगा इक्वल के, तो सेवन पॉइंट टू पॉजिटिव है, ये सेवन पॉइंट टू इधर पॉजिटिव था, ये वाला जो ए की वैल्यू है वो इस तरफ आया इक्वल के तो पॉजिटिव सेवन पॉइंट टू हो गया, और यहाँ पर n minus one multiple three point six. अब यहाँ देखो seven point two seven point two कितना हो जाएगा, फोर्टीन पॉइंट फोर हो जाएगा, point two point two point four और सेवन सेवन फोर्टीन, और यहाँ पर एन माइनस वन है। अच्छा ये जो थ्री पॉइंट सिक्स है इधर डिवाइड हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स से डिवाइड अगर करता हूं मैं, ठीक है, अगर मैं डिवाइड करूं तो कितनी वैल्यू आ जाएगी, ऑब्वियसली फोर आ जाएगा। ये तो मल्टीपल करने पे देखिए छोटा भी अगर कर सकते हैं ना तो आप कर सकते हैं, ठीक है। चाहो तो आप देखो डेसिमल के बाद ये, डेसिमल के बाद ये हट गया, वन फोर्टी फोर हो गया और यहाँ पे थर्टी सिक्स आ गया, यहाँ एन माइनस वन हो गया। अब देखिए थर्टी सिक्स फोर या वन फोर्टी फोर होता है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं फोर आ गया और यहाँ पे n minus one, minus one इधर आके ऐड हो जाएगा, फोर प्लस वन हो जाएगा एन की वैल्यू, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव आ गया, ठीक, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आंसर हो जाएगा डी। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है, जो भी ऐसे क्वेश्चन आएगा उसको इस तरीके से सॉल्व करेंगे। धन्यवाद। हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ गए हैं और ये क्वेश्चन को सबसे पहले तो पढ़ लेना होता है। बोला है the nth term of an AP eight three minus two is dash, मतलब nth term, term की बात कर रहा है, मतलब ए एन पूछ रहा है, ठीक है, क्या पूछ रहा है, ए एन पूछ रहा है। और इस एपी से आप देखो तो ए आपको मिल जाएगा एट और डी अगर निकालना है तो आप देखेंगे कि थ्री माइनस एट कर लेंगे तो आ जाएगा क्या, माइनस फाइव आ जाएगा, ठीक है। अब फॉर्मूले में अप्लाई कर लीजिए, आपको nth term चाहिए तो A N equal to A plus N minus one into D. Apply कर दीजिए, ए की वैल्यू कितनी है eight plus N minus one और डी की वैल्यू कितनी है माइनस फाइव। अब यहाँ पे तो एट है, अब देखिए माइनस फाइव का एन के साथ होगा तो माइनस फाइव एन हो गया, और यहाँ पर देखिए माइनस फाइव का माइनस वन के साथ प्लस फाइव हो गया। अब ये देखिए एट और फाइव दोनों प्लस में है तो एट फाइव कितना हो गया थर्टीन हो गया, और ये माइनस फाइव एन। अब ऐसा कहाँ पे देखने को मिल रहा है thirteen minus five N, C option है, ठीक है। तो इस तरीके के जो क्वेश्चंस है ऐसे सॉल्व करने होंगे, ठीक है। हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ गए हैं, और ये क्वेश्चन जो है ना ये भी बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे देखिए यहाँ पर दिया है two seven K plus four A P के, ये क्या है टर्म है। जैसे कि एपी ऐसे लिखा हो और यहाँ टू हो सेवन हो और के प्लस फोर हो, कोई जरूर नहीं कि ये मतलब पहला ही टर्म है, ये हो सकता है बीच के क्रमशः ये टर्म हो, ठीक है। तो आपको पता है कि जो d निकालते हैं d one equal to D two होता है, क्योंकि डिफरेंस क्या होता है सेम होता है। यहाँ पर A two minus A one कर लो और यहाँ पर A three minus A two कर लो, ये तुम्हारा ए वन हो गया, ये तुम्हारा ए टू हो गया, ये तुम्हारा ए थ्री हो गया। तो देखिए ए टू क्या है सेवन माइनस ए वन क्या है टू है, ए थ्री में क्या है के प्लस फोर है और ए टू क्या है सेवन है, तो माइनस सेवन। अब देखिए सेवन माइनस टू क्या हो गया यहाँ पे फाइव हो गया। यहाँ पे देखेंगे तो फोर माइनस सेवन कितना हो गया माइनस थ्री, मतलब के माइनस थ्री, ये माइनस थ्री इक्वल के इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा फाइव था ही और ये थ्री प्लस में आ जाएगा, तो के की वैल्यू कितनी हो गई एट हो गया। एट कौन सा है यही पता करना था, के की वैल्यू पता करना था, तो आंसर क्या हो गया डी। इस तरीके के क्वेश्चंस ऐसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने मस्त इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ गए हैं और ये क्वेश्चंस ना देखिए बहुत ही आसान है, उसको कॉम्प्लिकेटेड ना करें, ठीक है। देखिए जब बोले ना sum of first three term of an AP is 51, तो सबसे पहले ना मान लें, ठीक है, मैं पेन ले लेता हूँ, ठीक है, ओके। तो सबसे पहले क्या मानेंगे कि जो थ्री टर्म है, three term of an AP, देखिए एक तो ए होता है, इसके बाद वाला टर्म क्या होता है ए प्लस डी, तो इससे पहले वाला क्या होगा ए माइनस डी, ठीक है, ये टर्म है, क्लियर। अब यहाँ पर देखिए वो कहा है कि सम बोला है, तो सम का मतलब क्या हुआ, मान लो एस थ्री की बात किया है तो इसका मतलब क्या, sum of first three term, मतलब पहला वाला ए माइनस डी, प्लस ए, फिर ए प्लस डी, ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी दी है? Fifty one. अब यहाँ पे देखिए ये प्लस डी और ये माइनस डी कैंसिल हो गया, यहाँ पे A plus A plus A three A हो गया, और यहाँ पे ए की वैल्यू आ गई fifty one divided by three, तो ए की वैल्यू कितना आ गया? सेवनटीन आ गया, ठीक है। और यहाँ पर ध्यान दीजिए एक में बोला है कि फर्स्ट और थर्ड टर्म का मल्टीप्लीकेशन, तो आपका फर्स्ट वाला क्या है? ए माइनस डी, और थर्ड वाला क्या है? ए प्लस डी, इनका प्रोडक्ट बोला है 240, तो ये क्या हो गए? A square minus D square हो गया 240, और ए की वैल्यू कितनी है? 17, 17 स्क्वायर करो। अब यहाँ 17 का स्क्वायर 289 हो जाएगा, और ये 240 इधर आएगा तो माइनस टू फोर्टी हो गया, और ये प्लस डी स्क्वायर इधर आया तो माइनस डी स्क्वायर इधर प्लस डी स्क्वायर हो गया। अब ये माइनस करेंगे तो 49 आ जाएगा डी स्क्वायर, तो ये स्क्वायर किसका होता है? सेवन प्लस माइनस सेवन का square, D square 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 cancel, तो डी की वैल्यू क्या आ गई? Plus minus seven. अब इसमें आंसर कौन सा दिया है? प्लस दिया है, तो प्लस वाला राइट, माइनस वाला भी दिया रहता तो भी राइट होता, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चंस को हम इस तरीके से सॉल्व करेंगे, क्लियर ना, ठीक है। ऐसे जब भी क्वेश्चन आए तो इसी तरीके से इसको सॉल्व करना है। हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने सबसे इजी क्वेश्चंस लेके आ गए हैं, लेकिन इसी इजी को बच्चे हार्ड बना देते हैं। देखिए कितना इजी दिया हुआ, बोला है nth term of an AP is three N, मतलब ए एन की बात बोला है। यहाँ पर मैं पेन सिलेक्ट कर लिया, बोला है ए एन, एंथ टर्म मतलब ना, तो ए एन आपको दे के रखा है थ्री एन प्लस वन। अब बोला है कि थर्टीथ टर्म क्या होगा, मतलब एन की वैल्यू थर्टी रख दो ना, ए की वैल्यू में यहाँ पे थर्टी रख दो, तो यहाँ पे एन की जगह पे क्या रख दिया थर्टी प्लस वन, कितना इजी है, थ्री थ्री या नाइन, नाइनटी हो गया प्लस वन कितना हो गया नाइन्टी वन। कौन सा ऑप्शन हो गया, बी ऑप्शन राइट है। बहुत ही आसान था ये क्वेश्चन, मुझे लगता है कि आप दो सेकंड में फटाक से आंसर लिख सकते थे। हेलो फ्रेंड, एक और बेहतरीन क्वेश्चंस आ गए हैं और ये बेहतरीन क्वेश्चंस बेहतर लोग ही कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्वेश्चंस में देखिए एपी दिया हुआ है, पहला क्या दिया है रूट टू है, ठीक है। फिर दूसरा अगर देखोगे इसको निकालोगे ना तो टू रूट टू आ जाएगा, तीसरा को अगर निकालोगे ना तो थ्री रूट टू हो जाएगा, और चौथा का फोर रूट टू, इस तरीके से है ये, ठीक है। बोला एंथ टर्म, यहां से आपको ए क्या मिला रूट टू, डी क्या मिल रहा है रूट टू, देखो टू रूट टू में से वन रूट टू माइनस होगा तो वन रूट टू आ जाएगा।
तो ए एन पता करने के लिए बोल रहा है, यही यही बोल रहा है। तो देखिए a plus n minus one into d होता है, ए की value root two plus under root n minus, sorry एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, रूट लग गया। आपको क्या लिखना है, n minus one, n minus one और डी की वैल्यू क्या है, रूट टू। अब यहाँ पर तो है आपका रूट टू, रूट टू का एन से करोगे तो एन रूट टू हो गया, और फिर यहाँ माइनस रूट टू, ये रूट टू से root two cancel plus minus, आपका आंसर आया क्या, एन रूट टू आया, ठीक है, एन रूट टू आया। यही बोला ना सम, वो sorry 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 sorry, S A N नहीं पूछा था, एस एन पूछा था। चलो एक तो और आसान हो गया, अगर गलती से ये भी कर लिए होगे ना तो एस एन क्या हो जाएगा, एन अपान टू ब्रैकेट में ए प्लस ए एन। देखो, और या तो वो फॉर्मूला लगाते हैं, अब यहाँ पे एन अपान टू है, यहाँ पर आपका ए कितना है, रूट टू है, और ए एन कितना है, एन रूट टू है, बहुत ही आसान। तो एन अपान टू और यहाँ से दोनों में से रूट टू कॉमन कर लिए तो यहाँ वन बचा और यहाँ एन बचा। अब देखिए ये एन रूट टू ऊपर है और ये टू को मैं root two into root two कर सकता हूँ, लेकिन नीचे ही रूट टू है ना, चलेगा वन प्लस एन, एक रूट टू से cancel, n upon root two one plus n, तो कौन सा आंसर हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। हेलो फ्रेंड, तो आपके सामने एक और क्वेश्चन लेकर आ गए हैं और ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, तो आपके सामने लेकर आ गए हैं, देख सकते हैं यहाँ पर जो आ, सामने दिया हुआ है तो किस तरीके से सॉल्व होगा वो चीजें हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में the ratio of sum of first n term, मतलब एस एन की वैल्यू वन ले लेते हैं और एस एन की वैल्यू यहाँ टू ले लें, तो इसका फॉर्मूला यहाँ पर देख रखा है फाइव एन प्लस फोर और divided by nine n plus six, ठीक है। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर साइड में अगर मैं बोलूँ कि ए एटीन फर्स्ट वाले के लिए, फर्स्ट वाले के लिए ले रहा हूँ, तो ए एटीन वन के लिए क्या हो जाएगा, ए प्लस सेवनटीन डी, और वन के लिए सब में वन लगा देते हैं। अच्छा, सेकंड के लिए अगर मैं बोलूँ दूसरे वाले के लिए एपी के लिए, तो ए टू एटीन के लिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे A two plus seventeen D two हो जाएगा। इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर अगर मैं इस एस एन वन के लिए अगर मैं लिखूं तो क्या यहाँ पर लिख सकता हूँ, देखिए N one upon two bracket में two A one plus n minus one into D one, ठीक है, और इसके नीचे भी एन टू वन ठीक है, N two one upon two, यहाँ two A two plus N minus one D two, इस तरीके से लिख सकता हूँ। तो ये तो पूरा कैंसिल हो गया, इसके equal to five N plus four divided by nine N plus six है। अब यहाँ पर एक लॉजिक देखिए, two A plus N minus one D one और यहाँ पे two A two plus N minus one D two है, five N plus four divided by nine N plus six. अब यहीं पर समझना है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर देखिए कि ऐसा है कि टू का इधर मल्टीपल है, यहाँ पर देखिए ए पर कोई मल्टीपल नहीं है, यहाँ सेवनटीन होना चाहिए। अगर यहीं पे मैं टू का मल्टीपल करूँ तो ये टू ए वन हो जाएगा, ये सेवनटीन टू जा थर्टी फोर हो जाएगा। तो यहाँ थर्टी फोर कब आएगा, जब एन की वैल्यू थर्टी फाइव रखूंगा। तो एन की वैल्यू मैं क्या रख दिया, थर्टी फाइव। तो यहाँ पर आ गया है आपका two A plus thirty five minus one D one और यहाँ पर two A two N my thirty five minus one D two. तो यहाँ पर भी एन की वैल्यू थर्टी फाइव रखेंगे तो फाइव में थर्टी फाइव प्लस फोर और नाइन में थर्टी फाइव प्लस सिक्स। तो इस तरीके से करेंगे तो देखिए ये वाला क्या बन जाएगा आपका, देखिए two A plus thirty four D, सब वन वन लिख लो, और यहाँ पर two A two plus thirty four D two हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये थर्टी फाइव फाइव जा कितना हो जाता है, ठीक है, दोनों मल्टीपल करके और आंसर लिख देंगे। थर्टी फाइव अगर मैं फाइव जा करने जाऊं तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव लिख लेते हैं यहाँ पे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और फाइव थ्री जा फिफ्टीन और टू सेवनटीन प्लस फोर है, और यहाँ पे क्या हो गया नाइन फाइव जा नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव का फाइव फोर आया, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन और फोर थर्टी वन हो गया, और यहाँ प्लस सिक्स है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसमें से अगर मैं टू डिवाइड कर दूं और टू इसमें से भी डिवाइड कर दूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखो दोनों तरफ डिवाइड बाय टू करूं मैं ना तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इधर भी डिवाइड बाय टू, तो यहाँ पर क्या बचेगा A one plus seventeen D one और यहाँ पे A two plus seventeen D two, और ये क्या हो गया देखिए वन सेवेंटी नाइन हो जाएगा और ये थ्री ट्वेंटी वन हो गया, और यही तो है एन का रेशियो। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाता है। तो ऐसे क्वेश्चंस देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए। धन्यवाद।